हेलो फ्रेंड्स आजगर जो ट्रोपिक है वो है क्लास 10 की साइंस का चेप्टर नंबर सेकंड और चेप्टर सेकंड का नाम है हुमन सिस्टम हुमन सिस्टम में हमने फर्स्ट सिस्टम कंप्रेट किया था डाइजिस्टिव सिस्टम और अभी पढ़ रहे हैं हम रेस्पेरेटर तो respiratory system का यह चोता वीडियो है और आज लास्ट वीडियो है इससे पहले हमने तीन वीडियो देखें यदि आपने इन तीनों वीडियो को और digestive system को नहीं देखा है तो इनके वीडियो description box में इनके link मिल जाएंगे इन सभी वीडियो के वहां से आप देख सकते हैं तो आज हम respiratory muscle के बारे में पढ़ेंगे भी 밖에 आजया हैं फूर्ड से मिलती है और oxygen से मिलती और मिलती है तो फूर्ड से हमें hangover कि द्यूज्टियोश सिस्टम प्रॉवाइड करवाता है और oxygen की ज् hm जोती है जो रीक्सिशन करते हैं तो energy को release करते हैं और carbon dioxide को release करते हैं तो energy तो हमारी जो sale होती है वो utilize कर लेती है बढ़ carbon dioxide को utilize नहीं करती है हमारी sale तो यह हमारी body के लिए waste material होता है तो इसको respiratory system के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है तो respiratory system का क्या importance है कि O2 को हमारी body में लाना और CO2 को respiratory system तीन face में complete होता है तीन पार्ट है इसके major upper respiratory lower respiratory और respiratory muscles ठीक है तो अपर respiratory में क्या आता है nose, mouth, pharynx, larynx इसके बारे में हमने पढ़ लिया है lower respiratory में ट्रेखिया, bronchi, bronchiol lungs, alveoli यह भी हमने पढ़ लिया है तो अब हम पढ़ते है respiratory muscle जो कि ऐसी मसल जो कि respiration में मदद करती है respiratory muscle वो मसल होती है जो कि respiration में मदद करती है वो कौन सी हो गई है जैसे कि diaphragm तो आज हम diaphragm के बारे में थोड़ा देखेंगे breathing is facilitated by special muscle जो breathing होती है यानि कि जो हम सांस लेते हैं वो special muscle के दोरा ली जाती है इसमें special muscle का भी ईक muscle जो है ज customization जो है diaphragm जो मसल है diaphragm एक muscle है जो कि मैंने अभी आपको बताई थी यह थे यह diaphragm जो कि एक muscle है यह diaphragm जो muscle है वो किससे बनी हुई होती है skeletal muscle से बनी हुई होती है durum дело diaphragm muscle है diaphragm is presented at the base of thoracic cavity और जो diaphragm सो जो मसल है वो कहा होती है थोरेसिक केविटी की बेस पर होती है यानि कि मैंने बता था यहां से यहां तक थोरेसिक केविटी और यहां से यहां तक फिर अपना यह abdominal cavity तो जो यह डाइफ्राम है वो कहा होता है थोरेसिक cavity के base पर डाइफ्राम is present हो गया contraction in diaphragm facilitated entry of air in lungs ठीक है important point है ठीक है यह दोनों important है जब diaphragm यह हम कह सकते हैं कि जो diaphragm muscle है जब यह contraction करती है तब air जो है ओए वो हमारे लंक्स में enter करती है या नि कि हमारी बोड़ी में enter करती है बोड़े नोज के थुरू florint में जाती है जब diaphragm contract करता है जब diaphragm relax होता है तब हमारी जो बोड़ी है हमारा जो duge है उससे जो air है वो remove होती है अगली बात समझ में या जब contraction he charges होता है तब हम oxygen इंपोर्डेंट पॉइंट है आप ध्यान में रखना कॉंट्रेक्सेशन और रिलेक्सेशन वाला तो यह है डाइफ्राम मसल जो कि थोरेसिक के बेस पर होती है